असलालेकुम डियर केट्स कैसे आप सब ठीक हैं जी तो प्यारे बच्चों मेरे पास यहाँ पर मजूद कायड इंग्लिश ग्रेमर और ये वन क्लास की बुक है so kids हम λोग इसे open करेंगे then open करने से पहले हम लोग देखेंगे कि आज हमारा topic है वो यूनियर नंबर 4 पर और topic हमारा है gender, gender, जेंस को कहते हैं so kids हम लोग बेफ्टरीन तरीके से इसको सीखने के लिए मेरे पास कुछ activity है जिसे हम लोग complete करेंगे Now in first, यहाँ पर मेरे पास एक line है So, line में आप लोगों को दिखाऊंगी Look, this is line This is line, यह line है Line को उड़ो में share कहा जाता है So, a noun that stands for a male is called masculine अगर कोई चीज यानि के जो noun किसी इसम नार को जाहिर करे उसे masculine यानि मुझकर कहते हैं हमने उर्दू में भी देखा ना मजखकर मॉनस So, उसे मजखकर कहते हैं So, यहाँ पर मेरे पास share है It's been line Then मेरे पास next हमेरे पास है line है So, it's been feminal So, feminal A noun that stands for a female is called feminal जो noun यानि इसम मादा को जाहिर करे उसे feminine यानि मॉनस कहते हैं So, line is masculine And feminal is lineness यानि लाइन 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 इस शेर शेर नी शेर शेर नी Now next, मेरे पास मज़ीद खुब सूरच सी एक और भी चीज़ है जो यहाँ पर मेरे पास मजूद है Now look, this is monkey monkey, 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 this is monkey यह monkey है So, यहाँ पर मेरे पास line और line इस थी जिसमें हम लोगों ने icon masculine और feminine को देखा अब चलते हैं अपने बूक की जाने सो मेरी बूक पर यहाँ पर बहुत हुवसूरत रिक्यें से of page number 9, page number 9 और unit 4 gender and हमने हुवसूरत रिक्यें से में हम लोग इसेंपल को देखेंगे For example, यहाँ पर मेरे पास masculine में सबसे पहले है ं soybean Man, आदमी को कहते हैं. And Family में yaunis में, Woman. Woman, औरत को कहते हैं. So, Man, Woman. Now next, Boy. Boy, लड़के को कहते हैं. Girl, लड़की को. So, Yes Along यहाँ पर मेरे पास है Boy, और Family में Girl. Now next, King. King King बाद्शा को कहते हैं King बाद्शा को कहते हैं Queen Queen मलका को कहते हैं Queen मलका को कहते हैं Now next look this is cook cook मुर्गी को कहते हैं and hen hen मुर्गी को कहते हैं So kids move on next next आप देखेंगे यहां पर हमारे पास बहुत ही खुब्सूरत त्रीके से मजूद है हमारा work So work में मेरे पास यहां पर masculine feminine जह हम लोग ने first time में complete करना है वो है he to mere Now he वो यानि मुजक्कर She वो मोनस He got बक्रा She got बक्री Man आदमी Woman औरत Father बाब Mother मा Horse घोडा Mere घोडी तो चले एक दफ़ा से फिर से देखते हैं लेकिन प्यारे बच्चो इनसान हेवान चरेंद परेंद और दूसरे जानदार आपको नर और मादा यानि जोडो की शकल में मिलेंगे उन में से नर मुजक्कर और मोनस यानि मादा मोनस है So मैस्कनर में क्या है? He, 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 वो लड़की के लिए इस्तमाल होता है She, S-H-E, She, यानि वो लड़की के लिए इस्तमाल होता है He, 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 G-O-A-T, गोट यानि बकरा S-H-E, She, G-O-A-T, गोट शी गोट यानि बकरी Man, M-A-N, Man, Man यानि आदमी और आगे देखें, आगे है मेर पास वोमेन Women, It means औरत Woman, औरत को कहते है next father father बाप को कहते हैं f-a-t-h-e-r father mother m-o-t-h-e-r mother next is horse h-o-r-s-e horse horse घोड़ा मियर m-a-r-e मियर मियर घोड़ी so kids خوبصورت طریقے سے اپنے نے complete کیا so آپ نے بھی بہترین طریقے سے اپنی copy پر note کرنا ہے اور اپنی امی اور اپنے ابو یعنی اپنی ماما اور پاپا کو دیکھتے ہوئے یا بہن اور بھائی لڑکا اور لڑکی کو دیکھتے ہوئے آپ اس بات کو بتا سکیں گے کہ یہ میرسپنر ہے یا فیمنر so kids بہترین طریقے سے ہم نے اپنے work کو complete کیا آپ نے بھی اسی طرح اپنے work کو بہترین طریقے سے complete کرنا ہے so ابھی تک کے لیے مجھے دیجئے اجازت اللہ حافظ ویڈیو پسند آئی تو like کریں اپنی رائے comment کریں ایسے ہی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل subscribe کریں اور bell کا icon دمائیں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا notification ملتا رہے